Guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर दीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं Inequality का Part-2। पार्ट वन में मैंने आप लोगों को क्या पढ़ाया था, कुछ बेसिक बातें डिस्कस की थी। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जाकर देख लीजिएगा, क्योंकि बेसिक जानना किसी भी चैप्टर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ठीक है, तो चलिए चलते हैं हम हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन ये रहा, आप देख सकते हैं यहाँ पे आप लोगों को एक स्टेटमेंट दिख रहा है, कथन दिख रहा है, उसके बाद दो कॉन्क्लूजन दिए हुए हैं। ठीक है, दो कॉन्क्लूजन दिए हुए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें जब भी ये एग्ज़ाम में ऐसा क्वेश्चन लिखा हुआ रहेगा उसके बाद क्या करेंगे, एक ऑप्शन दिया हुआ रहेगा नीचे जिसमें आप लोगों को क्लिक करना रहता है। ठीक है, पांच ऑप्शन दिए रहेंगे, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। मैंने कल आप लोगों को बताया था, हम जब भी हमारे सारे क्वेश्चंस करेंगे हम ऑप्शन यही लेके चलेंगे। ठीक है, पहले ऑप्शन में दिया रहता है ओनली फर्स्ट फॉलो, मतलब केवल पहला सही है दूसरा गलत है। ठीक है, दूसरे में ओनली सेकंड फॉलो, मतलब दूसरा ही सही है पहला गलत है। तीसरे में दिया रहता है आइदर और, ठीक है, चौथे में दिया रहता है नाइदर नॉर, मतलब ना ही ये ना ही वो, मतलब ये दोनों गलत वाले। ठीक है, और पांचवें में दिया रहता है बोथ आर फॉलो। ठीक है, दोनों सही हैं। आज मैं आप लोगों को इस वाले ऑप्शन का, इस वाले ऑप्शन का और इस वाले ऑप्शन का मैं आप लोगों को क्वेश्चन करवाऊंगी। ठीक है, उसके बाद जब हम अगला वीडियो पढ़ेंगे तो आइदर और नाइदर दोनों के कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर कर दूंगी। ठीक है, तो चलिए हम बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन को सॉल्व करने की तरफ। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, ए बड़ा है बी से, बी बड़ा है सी से, सी ग्रेटर इक्वल है डी के, डी छोटा है पी के, P is smaller than Q. ठीक है, ये क्या है हमारा स्टेटमेंट दिया हुआ है। अब हमें कंक्लूजन पहला क्या दिया हुआ है, आ बी बड़ा है डी से। ठीक है, क्या दिया हुआ है कि बी बड़ा है डी से, तो हम क्या करेंगे, हमें कहाँ जाना है, बी से डी की तरफ जाना है, तो हम जाएंगे बी से सी, सी से डी। जब मैं बी से सी गई तो मुझे कौन सा साइन मिला, ये। जब मैं सी से डी गई तो मुझे कौन सा साइन मिला, ये। ठीक है, अब दोनों में हमें कॉमन लेना है, तो इसमें भी ग्रेटर है और इसमें भी ग्रेटर है, तो क्या आ जाएगा, इसमें ग्रेटर आ जाएगा। ठीक है, क्या आ गया, ग्रेटर आ गया। और सीधे सीधे हम ऐसे ही जा रहे हैं तो वही साइन लेंगे, तो ग्रेटर आ गया। तो कंक्लूज़न में देखेंगे अब हम क्या ग्रेटर है, तो हाँ है, मतलब ये क्या है, फॉलो कर रहा है। ठीक है, तो पहला क्या है हमारा, फॉलो कर रहा है। ठीक है, अब हम देखते हैं दूसरा चेक करते हैं। ठीक है, A B C D P Q.
Greater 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 equal smaller smaller, ठीक है। अब क्या जाना है हमें, हमें चेक करना है डी से ए, ठीक है। अब इधर से इधर जाएगा क्या? नहीं। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि हमें ए से डी नहीं जाना है, हमें कहाँ जाना है? डी से ए की तरफ, ठीक है। तो मैं साइन लिखते जाऊंगी। पहला क्या है? ग्रेटर इक्वल, तो लिख लिया मैंने ग्रेटर इक्वल, ठीक है। उसके बाद क्या है? ग्रेटर, तो ग्रेटर, उसके बाद क्या है? ग्रेटर, ठीक है, तो ग्रेटर। अब तीनों में कॉमन क्या है? ये, ये और ये कॉमन है, मतलब ये कॉमन आ गया मेरा, क्या कॉमन आ गया? ग्रेटर का साइन कॉमन आ गया। अब क्या ग्रेटर होगा? नहीं। क्यों नहीं होगा अब? क्योंकि हम अब क्या कर रहे हैं, ए से डी नहीं जा रहे हैं, लेफ्ट से राइट नहीं जा रहे हैं, हम क्या जा रहे हैं? राइट टू लेफ्ट। हम वापस उसी रास्ते पे मुड़ रहे हैं। और मैंने कल बताया था कि जब भी हम वापस उसी रास्ते से जाएंगे तो हमें क्या करना है, साइन को पलट देना है। ग्रेटर रहेगा तो स्मॉलर ले लेना है, स्मॉलर रहेगा तो ग्रेटर ले लेना है। अभी क्या है, ग्रेटर है तो मैं पलट दूंगी, क्या हो जाएगा? स्मॉलर। तो अब मैं कंक्लूज़न देखूंगी क्या स्मॉलर दिया हुआ है, डी से ए में क्या लिखा हुआ है, स्मॉलर, मतलब ये भी क्या है, फॉलो कर रहा है। हमने देखा बी से डी ग्रेटर ये फॉलो कर रहा है और डी से ए स्मॉलर ये भी फॉलो कर रहा है, ठीक है। उम्मीद है कि ये आप लोगों को पसंद आया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अब हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन ये रहा, इसमें भी वैसे ही स्टेटमेंट दिया हुआ है, फिर क्या दिए हुए, कंक्लूजन दिए हुए हैं। अब इसमें स्टेटमेंट कैसा दिया हुआ है, इसमें लिखा है ए क्या है, बड़ा है बी से, फिर कॉमा, यहाँ पे सीरीज़ क्या हो गई, कॉमा से ब्रेक हो गई, ठीक है। यहाँ पे सीरीज़ क्या हो गई, कॉमा से ब्रेक हो गई। अब दिया हुआ है सी क्या है, स्मॉलर इक्वल है किसके, बी के, फिर क्या है, सी क्या है, ग्रेटर है डी के, ठीक है। अब एक तो हम ऐसा कर सकते हैं कि बहुत सारे टीचर्स ऐसा बताते हैं ए बी सी डी, पहले आप ऐसा लिख लीजिए, फिर क्या कीजिए, ए से बी ग्रेटर है, अब बी से सी क्या है, ग्रेटर और इक्वल, यहाँ पे स्मॉलर इक्वल है, ठीक, तो ये पलट जाएगा, बी से सी क्या हो जाएगा, ग्रेटर इक्वल, फिर सी से डी क्या है, ग्रेटर। तो आप पहले ऐसा लिख लीजिए, बट हम ऐसा नहीं लिखेंगे, हम डायरेक्ट सॉल्व करना सीखेंगे, इससे एग्जाम में हमारा टाइम बचेगा, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे हम, ए बी लिख लिया मैंने, फिर लिखा मैंने सी बी, उसके बाद लिखा मैंने सी और डी, ये मैंने स्टेटमेंट लिख लिया। अभी क्या करेंगे, हमारा कंक्लूजन नंबर वन क्या बोल रहा है, ए बड़ा है सी से, तो अब हमें कहाँ जाना है, ए से सी जाना है, ठीक है। अब मैं कैसे जाऊँगी, ए से सी, ए से बी, उसके बाद बी से सी, ठीक है। ए से बी ऐसे गई तो यही साइन मिल गया। अब बी से सी मैं वापस मुड़ के जा रही हूँ, ठीक है, राइट टू लेफ्ट जा रही हूँ, मुड़ के जा रही हूँ, तो स्मॉलर इक्वल का क्या हो जाएगा, पलट के मुड़ गई तो इसको भी हम मोड़ देंगे, ठीक है। क्या हो जाएगा, ग्रेटर इक्वल। ये ग्रेटर था, हमने ले लिया ग्रेटर, हम सीधे सीधे गए तो हमने ले लिया ग्रेटर, हम वापस उसी रास्ते पे मुड़ गए बी से सी में, तो हम क्या करेंगे, इस सिंबल को मोड़ देंगे, ठीक है। तो क्या मिला, ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल, दोनों में कॉमन क्या मिल गया हमें, ग्रेटर। तो ए ग्रेटर है सी से, तो हाँ है बिल्कुल, हमारे हमें हमारा साइन यही मिल रहा है। तो मतलब पहला कंक्लूज़न क्या है, फॉलो कर रहा है, ठीक है। पहला कंक्लूज़न क्या है, फॉलो कर रहा है। अब हम चेक करते हैं हमारे दूसरे कंक्लूज़न को, ठीक है। हमें सीरीज़ को ब्रेक की हुई सीरीज़ को हमको पूरा वापस से जोड़ना नहीं है, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट डायरेक्ट सॉल्व करेंगे, ठीक है। और ये ऐसा चैप्टर है, जब भी एग्ज़ाम में ये प्री में पाँच मार्क्स का आएगा ना, दो से ढाई मिनट में ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, इतना इजी है, ठीक। क्या लिखा है दूसरा कंक्लूज़न, बी क्या है, बड़ा है डी से। अब मैं बी से डी चेक करती हूँ, अब बी से डी कैसे जाऊँगी, बी से ए गई मैं अगर, तो वापस कहीं पे ए से डी जाने का दिख रहा है क्या, नहीं। तो बी से सी गई मैं, तो सी से डी जाने का दिख रहा है क्या मुझे, हाँ। बी से सी गई, अब सी से डी जा सकती हूँ मैं, ठीक है। अब मैं बी से सी वापस मुड़ रही हूँ, आप देख सकते हैं बी से सी हम क्या कर रहे हैं, राइट से लेफ्ट जा रहे हैं। तो अब क्या होगा, वापस मुड़ रही हूँ, मतलब ये क्या हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा। स्मॉलर इक्वल का क्या बन गया, ग्रेटर इक्वल, ठीक है। अब सी से डी, बी से सी तो हो गया, अब सी से डी, सी से डी जाएंगे तो सेम जा रहे हैं हम उसी रास्ते पे, तो क्या हो जाएगा, सेम साइन आ जाएगा। अब दोनों में आप कॉमन देख सकते हैं क्या है, ग्रेटर इक्वल और ग्रेटर में क्या, दोनों में क्या कॉमन मिल रहा है, ग्रेटर। तो बी से डी क्या है, ग्रेटर है, और हमें कंक्लूज़न में यही बोल रहा, मतलब ये भी सही है। इससे हमें क्या मिला, हमारा पहला कंक्लूज़न भी फॉलो कर रहा है और दूसरा कंक्लूज़न भी फॉलो कर रहा है। तो हम ऑप्शन नंबर कौन सा टिक करेंगे, ऑप्शन पे चार क्या दिए, पांच ऑप्शन क्या दिए रहते हैं हमें, ये आइदर का, ये नाइदर का, इसमें पहला सही दूसरा गलत, इसमें दू, दूसरा सही पहला गलत, और पांचवें में क्या दिया जाता है, बोथ आर फॉलो, मतलब दोनों सही। तो हमारा पहले क्वेश्चन का भी आंसर यही आया था, दूसरे क्वेश्चन का भी आंसर यही आया था। जब भी एग्जाम में ऐसा लिखे रहेगा हम किसे टिक कर जाएंगे, पांचवें ऑप्शन को, जो कि है बोथ फॉलो, ठीक है। एग्जाम में ऊपर नीचे ऑप्शंस हो सकते हैं, हम अभी इसे ही देख रहे हैं, तो हम किसे टिक लगाएंगे, इसे टिक लगाएंगे, ठीक है, पांचवें ऑप्शन को। एग्जाम में अगर ऊपर नीचे होगा तो आप देख लीजिएगा कि बोथ फॉलो कहाँ पे लिखा है, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे तीसरे क्वेश्चन की तरफ। आज मैं आप लोगों को दस क्वेश्चन करवाऊंगी जिससे उन तीनों ऑप्शन की प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो जाएगी, ठीक है। चलिए ये रहा तीसरा क्वेश्चन। अब क्या दिया हुआ है, एल क्या है, स्मॉलर इक्वल है क्यू के, क्यू क्या है, स्मॉलर है एच से, एच क्या है, बड़ा है आर से, ठीक है। अब एन क्या है, बड़ा है, बरोबर है किसके, क्यू के, क्यू क्या है, बड़ा है, बरोबर है एस के, ठीक है। ये मुझे सीरीज दी हुई है। अब दोनों में कॉमन फैक्टर क्या है, L Q H R एन क्यू एस, क्यू और क्यू दोनों में है, ठीक है। तो मुझे कहीं से भी अगर चेंज करना होगा तो मैं क्यू तक ही जाऊंगी, क्यू से ही अपना बदल लूँगी मैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, पहला कंक्लूजन क्या बोल रहा है, एच क्या है, बड़ा है एस से। अब मुझे कहाँ जाना है, एच से एस। एच वाली लाइन में आपको कहीं पे एस दिख रहा है क्या? यहाँ पे नहीं दिख रहा है, ठीक है। इस लाइन में एस है क्या? हाँ है, पर इस लाइन में एच तो है नहीं। तो हम क्या करेंगे, हमें क्यू कॉमन मिल रहा है तो हम क्या करेंगे, एच से क्यू जाएंगे, फिर क्यू से एस जाएंगे। मैंने देखा एच से क्यू, मैं वापस रास्ते मुड़ रही हूँ तो साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, ठीक है। स्मॉलर का क्या बन गया, ग्रेटर बन गया। एच से क्यू हो गया, अब क्यू से एस मतलब मैं सीधे सीधे जा रही हूँ अपने रास्ते, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वही साइन को ले लेंगे। इसमें कौन सा साइन मिल गया मुझे, ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में ग्रेटर, ठीक है। तो ग्रेटर एच से एस क्या है, ग्रेटर है, तो ग्रेटर है क्या, हाँ है, मतलब पहला कंक्लूजन क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब दूसरा देखते हैं हम, दूसरा क्या है लिखा है हमारा, एन बड़ा है एल से, ठीक है। तो मैं इस स्टेटमेंट को एक बार लिख लेती हूँ, ठीक है। क्यू छोटा है एच से, बड़ा है आर के, एन बड़ा है और बरोबर है क्यू के, क्यू बड़ा है और बरोबर है एस के, ठीक है। अब हम चलते हैं एन से एल की तरफ। अब एन ये रहा, एल ये रहा, तो अब हम क्या करेंगे, एन से जब एल जाएंगे, एन से क्यू, क्यू से एल, ठीक है, ऐसे जा सकते हैं हम क्योंकि क्यू हमारा कॉमन है। एन से जब मैं क्यू गई तो सीधे रास्ते जा रही हूँ तो सेम साइन आ जाएगा। क्यू से जब मैं एल गई तो उल्टे रास्ते जा रही हूँ, मुड़ के जा रही हूँ, मतलब साइन क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, ठीक है। एन से क्यू क्या है, बड़ा है और बरोबर है, और जब क्यू से एन एल गई तो क्या हो गया मेरा साइन क्या हो गया, वापस मुड़ रही हूँ राइट टू लेफ्ट, तो क्या हो गया मेरा स्मॉलर इक्वल जो था वो किस में बदल जाएगा मेरा, ग्रेटर इक्वल में, ठीक है। तो दोनों में क्या कॉमन मिल रहा है, दोनों में ग्रेटर है, दोनों में इक्वल है, तो क्या आ गया, ग्रेटर इक्वल। अब कंक्लूजन देखते हैं क्या दिया है हमारा, आया एन ग्रेटर इक्वल है एल के, बड़ा है और बरोबर है एल के। कंक्लूजन नंबर टू क्या दिया हुआ है कि एन बड़ा है एल के, एन बड़ा है क्या, नहीं, एन क्या है, बड़ा है और बरोबर भी है, ठीक है। एन क्या है, हमारा आंसर क्या निकल रहा है स्टेटमेंट से, एन बड़ा है और बरोबर है, ठीक है। एन क्या है, बड़ा है और बरोबर है, पर कंक्लूजन क्या बोल रहा है, सिर्फ बड़ा है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक। पहला कंक्लूजन फॉलो कर रहा है, दूसरा कंक्लूजन फॉलो नहीं कर रहा है। तो अब हम किस ऑप्शन को टिक करेंगे, पहला सही है दूसरा गलत है, तो हम किस ऑप्शन को टिक करेंगे, पांच ऑप्शन दिए रहेंगे। तो हमारा पहला ऑप्शन था पहला सही दूसरा गलत, दूसरा था दूसरा सही पहला गलत, तो हमारा क्या है, पहला सही आ रहा है, मतलब only first conclusion is follow, ठीक है।
ऑप्शन नंबर वन हम टिक कर देंगे। अब हम चलते हैं हमारे चौथे क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन ये रहा, क्या लिखा है, पी क्या है, बड़ा है और बरोबर है क्यू के, क्यू छोटा है आर के, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा है, एन क्या है, बड़ा है और बरोबर है आर के, आर क्या है, बड़ा है एस के, ठीक है। अब इन दोनों में क्या कॉमन है, P Q R N R S, R दो बार आया, आर कॉमन, आर कॉमन, ठीक है। तो अब मुझे कहीं भी अगर ज्वाइंट करना होगा तो मैं आर से क्या करूँगी, जोड़ लूँगी और बदल दूँगी, ठीक है। तो अब कैसे करेंगे, पहला कंक्लूजन लिखा मेरा एन क्या है, बड़ा है पी से। अब मुझे जाना है एन से पी, एन ये रहा, पी ये रहा, एन से पी जाऊँगी तो कैसे जाऊँगी, आर कॉमन है तो एन से आर, आर से पी, ठीक है। एन से आर गई, लेफ्ट टू राइट मतलब सीधे रास्ते चल रही हूँ मैं, मुझे इधर उधर मतलब नहीं, सीधे रास्ते जा रही हूँ मतलब ग्रेटर इक्वल का ग्रेटर इक्वल हो जाएगा। अब आर से जब मैं पी जाऊँगी, मैं क्या कर रही हूँ, अब मुड़ गई वापस अपने रास्ते, तो साइन क्या करूँगी मैं, बदल लूँगी, ठीक है। आर से पी तो आर से क्यू गए तो क्या आ रहा है, स्मॉलर मतलब क्या आ गया, ग्रेटर। फिर क्यू से जब पी गई तो क्या है, ग्रेटर इक्वल, तो क्या हो जाएगा, स्मॉलर इक्वल, ठीक है। अब मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी अपोजिट साइन मिलते हैं, स्मॉलर इक्वल, स्मॉलर और ग्रेटर एक साथ मिलते हैं, जब भी स्मॉलर ग्रेटर ग्रेटर स्मॉलर एक साथ मिल गए मतलब वहाँ पे सीरीज़ क्या हो जाती है हमारी, ब्रेक हो जाती है। हम नहीं बता सकते कि बड़ा है कि छोटा है कि बराबर है, ठीक है, हम नहीं बता सकते। तो ये क्या हो जाएगा, हम कुछ भी नहीं बोल सकते अभी, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा, ठीक है। एन बड़ा है पी से, ये क्या हो गया हमारा, गलत हो गया, क्योंकि हम बता ही नहीं सकते, हमें दो तीन साइन मिल रहे थे और सीरीज ब्रेक हो रही थी, हम नहीं बता सकते, तो पहला क्या हो गया हमारा, गलत आ गया। अब दूसरा ऑप्शन क्या बोल रहा है, आर क्या है, बड़ा है एस से। अब सीरीज़ कैसे दी हुई है, ये सीरीज़ दी हुई है हमारी, ठीक है। अब मुझे कहाँ जाना है, आर से एस जाना है, तो आप देख सकते हैं आर, आर से एस इधर है क्या, नहीं, आर से एस इधर है कि हाँ, ये मिल गया मुझे आर से एस, ठीक है। डायरेक्ट मैं जा सकती हूँ, मुझे इधर की ज़रूरत नहीं है, इतने पार्ट की मुझे ज़रूरत नहीं है। आर से एस डायरेक्ट मैं आर से एस जा सकती हूँ। आर क्या है, बड़ा है एस से, आर क्या है, बड़ा है एस से, डायरेक्ट दिख रहा है हमें कि स्टेटमेंट में भी वही लिखा हुआ है कि आर क्या है, बड़ा है एस से, और कंक्लूज़न में भी आर क्या है, बड़ा है एस से, मतलब बिल्कुल क्या है, ये कंक्लूज़न सही बोल रहा है, ठीक है। तो हमारा अब हम कौन से ऑप्शन को टिक करेंगे, जब भी हम एग्जाम में रहेंगे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा ऐसे ऑप्शन दिया रहेगा, हम किसे टिक कर देंगे। हम देख रहे हैं कि हमारा कंक्लूज़न क्या है, पहला गलत है और दूसरा सही है, ठीक है। तो only conclusion two is follow, ठीक है। तो हमारा क्या आ जाएगा, दूसरा ऑप्शन आ जाएगा। पहला ऑप्शन था पहला सही दूसरा गलत, दूसरा ऑप्शन था दूसरा सही पहला गलत, तो हमारा दूसरा सही आ रहा है और पहला गलत, मतलब option number two is correct, ठीक है।
मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये session पसंद आ रहा होगा। पसंद आ रहा होगा तो इसे प्लीज़ मैक्सिमम शेयर कीजिएगा, ठीक है, और लाइक कीजिएगा। अब हम चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पांचवा क्वेश्चन ये रहा। P क्या है, छोटा बरोबर है Q के, Q क्या है, बड़ा है R के, N क्या है, बड़ा है बरोबर है Q के, Q क्या है, बड़ा है B के, L क्या है, छोटा है बरोबर है B के, ठीक है। अब इसमें अभी सबसे पहले वाले में हमने पढ़ा पूरे एक टाइप का एक ही सीरीज हुई थी, दूसरे में हमने दो पार्ट वाले पढ़े, अब ये तीन पार्ट वाले आ गए, ठीक है, तीन पार्ट वाले आ गए। अब हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे, हम क्या करेंगे, कॉमन देखेंगे। पी क्यू आर है, ठीक है, एन क्यू बी मतलब क्यू और क्यू मिल गया, ठीक है, और क्या है, एल, एल है क्या यहाँ, P Q R N Q B, L नहीं है, बी है क्या, हाँ, ये और ये, एक तो ये कॉमन मिला और दूसरा ये कॉमन मिला, ठीक है। अब ऑप्शन देखते हैं हम, ऑप्शन क्या बोल रहा है हमारा, एन क्या है, बड़ा है और बरोबर है पी के, ठीक है, एन क्या है, बड़ा है और बरोबर है पी के। तो क्या हम देखते हैं इसमें कि क्या ये फॉलो कर रहा है, एन से पी जाना है, अब पी ये रहा, एन ये रहा, अब मैं कैसे जा सकती हूँ, एन से क्यू, क्यू से पी, तो एन से जब मैं क्यू गई तो सीधे रास्ते चल रही हूँ तो वही साइन आ जाएगा, क्यू से पी गई तो वापस मुड़ गई मैं राइट टू लेफ्ट, तो ये क्या है, स्मॉलर इक्वल का जो साइन है वो किस में बदल जाएगा, ग्रेटर इक्वल में, ठीक है। अब एन से पी में मुझे क्या मिल रहा है, ग्रेटर इक्वल ग्रेटर इक्वल, ठीक है, तो कॉमन क्या मिल रहा है, ग्रेटर भी है और इक्वल भी है दोनों में, तो कॉमन क्या मिल गया, ग्रेटर इक्वल। तो एन क्या है, ग्रेटर इक्वल है पी के। ऑप्शन ये कंक्लूजन में क्या बोल रहा है, एन क्या है, ग्रेटर इक्वल है पी के, मतलब ये क्या है, बिल्कुल फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब हम चलते हैं दूसरे कंक्लूजन की तरफ। दूसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है, एन क्या है, बड़ा है एल से, ठीक है। तो अब हम इसे चेक करते हैं कि क्या एल, एन क्या है, बड़ा है एल से, तो चलिए देखते हैं, एन बड़ा है एल से ही चेक करना है। अब मेरे को एन से एल जाना है, एन एल है क्या यहाँ पे, नहीं है, एन ये रहा, एन ये रहा, एल, ठीक है। अब कॉमन क्या है, एन से बी, बी से एल, ठीक है। ये सीधे रास्ते चल रही हूँ मैं, तो एक तो एन से क्यू में ये वाला साइन मिला, क्यू से बी में ये वाला साइन मिला, ठीक। अब क्या करना है, एन से बी पहुँच गई मैं, अब बी से एल जाऊँगी तो वापस मुड़ गई, मतलब ग्रेटर स्मॉलर इक्वल का जो साइन है वो किस में चेंज हो जाएगा, ग्रेटर इक्वल में, क्योंकि मैं बी से एल वापस मुड़ के गई, ठीक है। इतना समझ आ रहा है। उसके बाद हम क्या करेंगे, अब हम साइन देखते हैं, ग्रेटर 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 तीनों में है, इक्वल इसमें है, इसमें है, पर इसमें है क्या, नहीं, तो हम क्या लेंगे, सिर्फ और सिर्फ ग्रेटर लेंगे, ठीक है। अगर इसमें रहता तो हम क्या लेते, ग्रेटर इक्वल लेते, पर हमें क्या मिल रहा है, ग्रेटर। तो एन क्या है, बड़ा है एल से, एन बड़ा है एल से, बिल्कुल सही है।
पूछा कंक्लूजन में कि क्या एन बड़ा है एल से, हमारा निकला एन बड़ा है एल से, मतलब हाँ बड़ा है, मतलब पहला कंक्लूजन भी हमारा फॉलो किया और दूसरा कंक्लूजन भी हमारा फॉलो किया, ठीक है, दोनों फॉलो किए, मतलब ऑप्शन नंबर पाँच बोथ आर फॉलोज, ठीक है। अब हम चलते हैं छठवें क्वेश्चन की तरफ। छठवां क्वेश्चन ये रहा, क्या लिखा है, आर बड़ा छोटा है बरोबर है क्यू के, क्यू छोटा है बरोबर है एम के, एन बड़ा है बरोबर है एक्स के, X is smaller equal Y, Y is equal to M, ठीक है, इतना मिल गया। अब कंक्लूजन पहला क्या बोल रहा है, क्यू से जाना है मुझे एक्स की तरफ, वो भी ग्रेटर इक्वल, ठीक है। तो अब मैं क्यू से एक्स से जाऊंगी, R Q M N X Y M, क्या कॉमन मिल रहा है, एम और एम, ठीक है। अब मैं क्यू से एम चली जाती हूँ, फिर एम से एक्स चली जाती हूँ, तो क्यू से एक्स मेरा हो जाएगा। क्यू से एम गई तो सीधे सीधे रास्ते जा रही हूँ, मतलब वही साइन आ जाएगा, तो वही साइन ले लिया मैंने। अब मैं जब एम से एक्स जाऊँगी तो साइन क्या हो जाएंगी, बदल जाएंगी। क्यों? क्योंकि मैं राइट टू लेफ्ट जा रही हूँ, वापस उसी रास्ते मुड़ रही हूँ, तो बरोबर की अकेले में कोई वैल्यू नहीं रहती, तो बरोबर का बरोबर ही रहेगा, ठीक है, उसका कोई मतलब नहीं है। अब क्या जाऊँगी मैं, बरोबर मतलब कोई मतलब नहीं है, मतलब चाहे y की जगह पे m लिखो चाहे m की जगह पे y लिखो, दोनों का मतलब एक है, बरोबर का मतलब यही है, ठीक है, कि m की जगह पे y, y की जगह पे m, दोनों एक ही है, ठीक है। तो अब क्या किए, y से हम m से हम y गए तो इक्वल का मतलब नहीं है। अब y से x जाऊंगी तो स्मॉलर इक्वल का साइन है, स्मॉलर इक्वल का साइन है, तो ये क्या हो जाएगा, स्मॉलर इक्वल है और मैं राइट टू लेफ्ट गई तो ये किस में बदल गया, ग्रेटर इक्वल में, ठीक है। इतनी बात आई समझ में, कैसे आया ये, मैंने बोला क्यू से एम गए हम, ये साइन मिल गया हमें। अब हम गए एम से वाई, इक्वल की अकेले में कोई वैल्यू नहीं है, वाई से एक्स गए तो स्मॉलर इक्वल था, तो हम क्या कर रहे हैं, वापस उसी रास्ते मुड़ रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, ग्रेटर इक्वल साइन को बदल लेंगे, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, सीरीज़ ब्रेक हो जाएगी। क्यों ब्रेक हो जाएगी, क्योंकि ये ऐसा है, ये ऐसा है, ठीक है। मैंने बोला था स्मॉलर और ग्रेटर कभी भी एक साथ नहीं रह सकते, ठीक है। ये दोनों क्या हैं, दुश्मन है पक्के, ये दोनों कभी भी एक साथ नहीं आएंगे। ग्रेटर रहेगा वहाँ स्मॉलर नहीं रहेगा, जहाँ स्मॉलर रहेगा वहाँ ग्रेटर नहीं रहेगा, तो ये दोनों एक साथ आ सकते हैं क्या, नहीं। तो ये कंक्लूज़न क्या हो जाएगा हमारा, गलत। अब हम चलते हैं, पहला कंक्लूजन आ गया हमारा गलत। दूसरे की तरफ चलते हैं। दूसरा क्या है, एम क्या है, बड़ा है बरोबर है आर के। तो स्टेटमेंट क्या बोल रहा है मुझे कि आर क्या है, स्मॉलर इक्वल है क्यू के, क्यू स्मॉलर इक्वल है एम के, एन बड़ा है बरोबर है एक्स के, एक्स छोटा है बरोबर है वाई के, Y is equal to M. अब मैं एम से आर जाऊंगी, एम से वाई, वाई से एक्स, एक्स से एन जा सकती हूँ क्या, नहीं। एम से क्यू, क्यू से आर बिल्कुल जा सकती हूँ एम से आर में। एम से जब मैं क्यू गई, अब मैं वापस क्या कर रही हूँ, मुड़ रही हूँ, मतलब राइट से लेफ्ट जा रही हूँ, वापस उसी रास्ते पे मुड़ के जा रही हूँ, तो साइन क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। स्मॉलर इक्वल का साइन किसमें हो जाएगा, ग्रेटर इक्वल में। वैसे ही स्मॉलर क्यू से आर जाऊंगी तो स्मॉलर इक्वल क्या हो जाएगा, ग्रेटर इक्वल, ठीक है। तो दोनों में क्या कॉमन मिल रहा है, ग्रेटर भी है दोनों में, इक्वल भी है, तो क्या क्या ग्रेटर इक्वल। एम क्या है, ग्रेटर इक्वल है आर के, एम ग्रेटर इक्वल है आर के, मतलब बिल्कुल सही है। अब क्या मिला, पहला सही गलत है, दूसरा सही है, ठीक है। तो option number two, only conclusion two is follow, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे सातवें क्वेश्चन की तरफ। सातवां क्वेश्चन ये रहा, क्या लिखा है, एल बड़ा है बरोबर है एम के, M is greater than H, H is smaller equal to U, U is smaller than S, ठीक है। उसके बाद H is greater than P, P is smaller equal than P, ठीक है। इतना ही बात समझ में, ये हमने सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट लिख लिया। अब कंक्लूजन वन क्या बोल रहा है, एल क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए पी से। अब मैं कैसे जाऊंगी एल से पी, तो कुछ ना कुछ तो कॉमन मिलेगा ही मुझे, ठीक है। H P B L M H, H और एच कॉमन मिल गया भैया, इन दोनों को परिवारों को जोड़ने वाला मुझे सदस्य मिल गया, वो क्या है, एच है, ठीक है। अब जाएंगे हम एल से पी की तरफ, तो एल से एच, एच से पी, एल से एच जाऊंगी तो साइन क्या है, सेम रहेंगे, पहले ग्रेटर इक्वल तो ग्रेटर इक्वल, फिर ग्रेटर तो ग्रेटर। एल से एच जाऊंगी तो साइन सेम रहेगा। क्यों सेम रहेगा, क्योंकि हम क्या जा रहे हैं, सीधे अपने रास्ते चल रहे हैं, ठीक है। अब क्या करना है, एच से पी ये भी सीधे रास्ते जा रहा है भाई, तो इसका भी साइन सेम रहेगा। अब तीनों में कॉमन क्या मिल गया मुझे, ग्रेटर, तो एल क्या है, ग्रेटर है पी के, एल ग्रेटर है पी के, मतलब बिल्कुल सही है। पहला कंक्लूजन क्या है, फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब देखते हैं हम हमारे दूसरे कंक्लूजन को कि क्या दूसरा कंक्लूजन भी हमारा फॉलो कर रहा है। तो चलिए चेक करते हैं। एस क्या होना चाहिए, एस होना चाहिए ग्रेटर इक्वल बी, ठीक है। एस क्या होना चाहिए, बड़ा बरोबर होना चाहिए किसे, बी से, ठीक है। तो अब मैं एस से बी जाऊंगी तो एच कॉमन था हमारा, तो एच से एस, एस से बी, मतलब नहीं नहीं एस से एच जाना है मुझे, ठीक है। एस ये रहा, एस से मैं गई एच और एच से गई मैं बी, ठीक है। अब मैं साइन को लिखते चलूँगी। एस से जब मैं एच जाऊँगी तो क्या हो जाएगा, मैं वापस रास्ते मुड़ रही हूँ, तो साइन को क्या करूँगी मैं, पलटते हुए चलूँगी। तो सबसे पहले स्मॉलर है तो ये हो जाएगा ग्रेटर, ये स्मॉलर इक्वल है तो ये हो जाएगा ग्रेटर इक्वल, ठीक है। एच तक का पहुँच गई मैं, एस से यू, यू से एच, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, एच से पी गए, सीधे रास्ते है, सीधा ले लिया हमने, पी से बी गए, पी से बी गए, सीधा सीधा ले लिया हमने। अब मैंने देखा यहाँ पे सीरीज़ क्या हो गई, ब्रेक हो गई, ठीक है। यहाँ पे सीरीज़ क्या हो गई, ब्रेक हो गई। एक मुझे स्मॉलर का मिल रहा है, बाकी क्या है ग्रेटर के हैं, तो ये फॉलो करेगा क्या, नहीं, क्योंकि सीरीज़ यहाँ पे ब्रेक हो गई, हम नहीं बता सकते, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, दूसरा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ओनली फर्स्ट is follow, ठीक है। चलते हैं हमारे आठवें क्वेश्चन की तरफ, जो कि ये रहा। क्या लिखा है, M is greater equal to O, O is greater T, T equal to S, O greater equal है किसकी, वाई के वो वाई क्या है ग्रेटर इक्वल है जेड के और जेड के बराबर है ए के। क्या कॉमन मिल गया, जेड और जेड, और मैं देख सकती हूँ ओ और ओ, ठीक है। अब चलते हैं हम हमारे पहले कंक्लूजन की तरफ। ओ क्या है ग्रेटर इक्वल है जेड के, तो ओ क्या है ग्रेटर इक्वल है जेड के, एम ओ टी एस यहाँ से जा सकते हैं क्या, नहीं। ओ वाई जेड बिल्कुल जा सकते हैं ओ से जेड की तरफ। तो ओ से जब जेड जाएंगे तो हमें क्या साइन मिल रहा है, greater equal, greater equal, greater equal और ग्रेटर इक्वल। हम ग्रेटर इक्वल क्यों ले रहे हैं, बड़ा बराबर, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं सीधे अपने रास्ते चल रहे हैं तो हम सीधे सीधे साइन ले लेंगे, वापस मोड़ के चलेंगे उल्टे तो हम उल्टा साइन ले लेते हैं, ठीक है। क्या मिल गया, ग्रेटर भी है दोनों में और इक्वल भी है, मतलब क्या आ गया ग्रेटर इक्वल। और कंक्लूजन में भी क्या दिया हुआ है, ग्रेटर इक्वल, मतलब पहला कंक्लूजन क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है। अब मैं देखती हूँ दूसरे कंक्लूजन को, पहला कंक्लूजन क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है। अब हम दूसरे को चेक करते हैं, दूसरा कहाँ जाना है, टी से जाना है मुझे ओ ए की तरफ, ठीक है। कहाँ जाना है, टी से ए की तरफ। ये रहा ए और ये रहा टी, ठीक है। हम देख पा रहे हैं टी और ए मुझे दिख रहा है। अब क्या करूँगी मैं, टी से ए तक पहुँचने के लिए जेड तक पहुँचना, जेड ये रहा, ठीक है। और इन दोनों में कॉमन क्या मिल रहा है मुझे, ओ। तो मैं क्या करूँगी, टी से ओ जाऊँगी, ओ से जेड जाऊँगी और जेड से ए जाऊँगी, ठीक है। टी से ओ जाऊँगी, ये टी से ओ, ओ से जेड और जेड से ए। अब मैं क्या कर रही हूँ, वापस मुड़ रही हूँ, उल्टे रास्ते चल रही हूँ, मतलब क्या करना है मुझे, क्या करना है, पलट देना है साइन को, तो मैंने पलट दिया। टी से ओ का ग्रेटर था, मैंने लिख लिया स्मॉलर, ठीक है। अब ओ से जेड सीधे रास्ते चल रहे हैं तो सीधे सीधे साइन, ठीक है। तो अब क्या देख रही हूँ मैं यहाँ पे, सीरीज़ क्या हो गई, ब्रेक हो गई, स्मॉलर और इक्वल, स्मॉलर और ग्रेटर एक साथ है, मतलब क्या हो जाएगा, ये फॉलो नहीं करेगा क्योंकि हम नहीं बता सकते कि स्मॉलर है कि ग्रेटर है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, फॉलो नहीं करेगा। तो इसका आंसर क्या बनेगा, ओनली फर्स्ट फॉलो, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम हमारे सेकेंड लास्ट क्वेश्चन, जो कि क्या है, नाइन्थ नंबर का। पी क्या है, बड़ा है ए से, ए क्या है छोटा बरोबर सी छोटा डी से, ठीक है। और क्या बोल रहा है, ए क्या है बड़ा है आर से, आर बड़ा बरोबर है बी के। और क्या बोल रहा है, बी बराबर है क्यू के, और क्यू क्या है बड़ा है बरोबर है एस के, ठीक है। अब कहाँ जाना है, मुझे जाना है पी से बी, वो भी ग्रेटर इक्वल है कि नहीं मुझे चेक करना है। P A C D, P तो मिल गया, ए, ए और ए क्या हो गया, कॉमन हो गया, ठीक है। ए और ए कॉमन हो गया और यहाँ पे बी और बी कॉमन हो गया। अब हम पी से बी जाएंगे, तो पी से बी हम कैसे जाएंगे, पी से मैं गई ए, ए से मैं गई बी डायरेक्ट, ठीक है। पी से ए गए तो सीधे रास्ते चल रहे हैं, सेम साइन। ए से बी गए सीधे रास्ते चल रहा है, मतलब सेम साइन। तो तीनों में क्या मिल रहा है मुझे, ग्रेटर, पर कंक्लूजन में ग्रेटर और इक्वल दोनों बोल रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। हमें तो ग्रेटर चाहिए था, पर यहाँ पे ग्रेटर इक्वल दोनों दिया, तो ये क्या हो गया, पहला कंक्लूजन गलत। अब हम दूसरे को चेक करेंगे, दूसरा क्या दिया हुआ है, ये पहले स्टेटमेंट को हम लिख लेते हैं, ठीक है। आप क्वेश्चन पे देख सकते हैं स्टेटमेंट लिखा हुआ है।
बी इक्वल क्यू, क्यू क्या है, बड़ा है बरोबर है एस के, ठीक है। और क्या बोल रहा है, डी क्या है, हम की हमें क्या चेक करना है, डी क्या है, बड़ा है एस से। अब डी और एस कैसे जाऊंगी, ये डी रहा ये एस रहा, ठीक है। डी से ए चली जाती हूँ, ए से बी चली जाऊंगी, फिर बी से एस चली जाऊंगी, ठीक है। डी से ए गई तो क्या आ गया मेरा, मैं वापस मोड़ रही हूँ, उल्टे रास्ते चल रही हूँ, मतलब साइन क्या हो जाएगा, उल्टा ले लिया मैंने, ठीक है। स्मॉलर इक्वल का ग्रेटर इक्वल, स्मॉलर का ग्रेटर, ठीक है। ए से बी गई सीधे रास्ते सीधा साइन, बी से एस गई सीधे रास्ते सीधा साइन, इक्वल नहीं लिखा क्योंकि इक्वल का कोई मतलब नहीं है। आप देख सकते हैं इन पांचों साइन में कॉमन क्या है, ग्रेटर, ठीक है। ऑप्शन पे ग्रेटर है क्या, हाँ बिल्कुल, मतलब सही है। मैंने देखा कि पहला गलत दूसरा सही, मतलब only conclusion two is follow, ठीक है। अब चलते हैं ये लास्ट वाले क्वेश्चन की तरफ। ये लास्ट वाला क्वेश्चन आप लोगों का होमवर्क है, आप इसे घर में सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। फिर कल मैं इसका आंसर आप लोगों को बता दूंगी, ठीक है। तो क्लास को हम यहाँ पे एंड अप करते हैं। कल मैं आप लोगों को क्या सिखाऊंगी, आइदर और का कॉन्सेप्ट और नाइदर नॉर का कॉन्सेप्ट, ठीक है। कल हम हमारी क्लास में क्या करेंगे, ये पढ़ेंगे, ठीक है। हम क्या करेंगे, नाइदर वाले पढ़ेंगे और आइदर वाले पढ़ेंगे, ठीक है। कल हम ये पढ़ेंगे। और यहाँ पे मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मैंने यहाँ पे जो भी पढ़ाया वो आप लोगों को समझ आ रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। तो चलिए क्लास को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.